अमीर और धनवान बनना चाहते हैं तो अपनाएं बागेश्वर धाम के ये 18 उपाय। मध्य प्रदेश के बागेश्वर धाम और पीठाधीश्वर महाराज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को भला आज कौन नहीं जानता है। बाबा अपने चमत्कारों के कारण केवल देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लोकप्रियता हासिल कर चुके हैं। बाबा के भक्त उन्हें ईश्वर का अवतार मानते हैं तो कुछ उनके चमत्कारों पर सवाल भी खड़े करते हैं। लेकिन बागेश्वर धाम वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री से लोगों की गहरी आस्था जुड़ी हुई है, इसलिए बाबा के दिव्य दरबार में अर्जी लगाने के लिए लाखों भक्तों की भीड़ लगती है और यह दावा किया जाता है कि यहाँ आने वाले भक्तों के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। बाबा के दरबार में कोई नौकरी की, कोई संतान प्राप्ति की, कोई आर्थिक परेशानी की तो कोई बीमारी से छुटकारा आदि की परेशानियां लेकर पहुंचता है। अगर आप धनवान या अमीर बनना चाहते हैं तो उससे पहले अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। आइए जानते हैं बागेश्वर धाम सरकार महाराज के अनुसार धनवान बनने के 18 उपायों के बारे में। एक, घर की सुख समृद्धि मुख्य द्वार से जुड़ी होती है, इसलिए प्रतिदिन सुबह दहली पूजन जरूर करें। सुबह उठकर सबसे पहले घर के मुख्य द्वार की साफ सफाई करें और गाय के गोबर से लिपाई करें। ऐसा करने से घर पर माँ लक्ष्मी का वास होगा और धन आवक में वृद्धि होगी। दो, घर पर बनने वाली पहली रोटी प्रतिदिन गाय को गुड़ के साथ खिलाएं। इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर पर बरकत बनी रहती है। तीन, शुक्रवार के दिन पांच कौड़ी, थोड़ी सी केसर और चांदी या तांबे का एक सिक्का लेकर लाल या पीले रंग के कपड़े में बांधकर पोटली बना लें। इस पोटली को अपनी तिजोरी में रख दें। इस उपाय को करने से आपके घर पर सदा लक्ष्मी जी का वास होगा। चार, शुक्रवार के दिन अन्न का दान अपने सामर्थ्यानुसार जरूर करें। आप एक किलो, आधा किलो या जितनी आपकी क्षमता हो सके किसी गरीब या जरूरतमंद को अन्नदान जरूर करें। पाँच, शुक्रवार के दिन पीपल वृक्ष की पूजा करें। साथ ही पीपल वृक्ष के जड़ के पास एक दीपक जलाएं। इससे भी मां लक्ष्मी की कृपा से धन की कमी नहीं होती है। छह, शुक्रवार के दिन कमल गट्टे की माला से मां लक्ष्मी के बीज मंत्र ओम श्री हरि श्री कमले कमलालय नमः का जाप करें। इस उपाय को करने वालों से मां लक्ष्मी सदा प्रसन्न रहती हैं और ऐसे लोग जल्द ही धनवान बनते हैं। सात, बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा अर्चना करें। भगवान को गुड़ और चने का भोग लगाएं। चढ़े हुए भोग को कन्याओं में बांट दें। साथ ही खुद भी प्रसाद स्वरूप ग्रहण करें। इससे मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है और घर धन से भर जाता है। आठ, दीपावली, होली और दशहरा आदि जैसे प्रमुख पर्व त्योहारों में किसी एक पर्व के दौरान घर पर अनुष्ठान जरूर करवाएं।
इससे व्यक्ति धनवान बनता है। नौ, प्रतिदिन मां लक्ष्मी और नारायण की पूजा करें और 108 कमल चढ़ाएं। अगर आप प्रतिदिन 108 कमल नहीं चढ़ा सकते तो कम से कम शुक्रवार के दिन या अमावस्या के दिन इस उपाय को जरूर करें। कमल अर्पित करते समय ओम श्रीं मंत्र का जाप करें। दस, गन्ने के रस से शुक्रवार के दिन श्री लक्ष्मी नारायण के श्री सुक्तम का पाठ करते हुए अभिषेक करें। इससे घर पर कभी दरिद्रता नहीं रहती। ग्यारह, गूलर की जड़ को कपड़े में लपेटकर चांदी के कवच में डालकर गले में पहनने से आर्थिक संपन्नता आती है। बारह, तिजोरी में नौ लक्ष्मीकारक कौड़िया और एक तांबे का सिक्का रखने से तिजोरी में धन हमेशा रहेगा। तेरह, नियमित रूप से केले के पेड़ में जल अर्पित करने और घी का दीपक जलाने से दरिद्रता दूर होती है। चौदह, भोजन करने से पहले कुत्ते या गाय के लिए एक रोटी निकाल दें। आपको कभी भी आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। पंद्रह, प्रत्येक गुरुवार को तुलसी के पौधे में दूध अर्पित करने से आर्थिक संपन्नता में वृद्धि होती है। सोलह, शुक्ल पक्ष की पंचमी को घर में श्री सूक्त की ऋचाओं के साथ आहुति देने से भी दरिद्रता दूर होती है। सत्रह, महीने के पहले बुधवार को रात में कच्ची हल्दी की गांठ बांधकर भगवान कृष्ण को अर्पित करें। अगले दिन उसे पीले धागे में बांधकर अपनी दाहिनी भुजा में बांध ले, लाभ होगा। अठारह, शनिवार को अपने पलंग के नीचे एक बर्तन में सरसों का तेल रखें। अगले दिन उस तेल में उड़द की दाल के गुलगुले बनाकर कुत्तों और गरीबों को खिलाने से गरीबी दूर होती है और लक्ष्मी का आगमन होता है। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नोट: यहाँ मुहैया सूचना सिर्फ मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। यहाँ यह बताना जरूरी है कि Bhakti Gyan Saagar किसी भी तरह की मान्यता, जानकारी की पुष्टि नहीं करता है। किसी भी जानकारी या मान्यता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह लें।